कि यह जैडर वन नाइन्टी कॉंप्रेसर है स्क्रॉल का 380 वोल्टेज है यह इसका ऐसे स्पीयस है ऐसे स्पीयस स्विच है सेम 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 स्ट्रेट सॉलिट प्रोटेक्शन सिस्टम है यह तो सेम सम ओवर्लोड है यानि कि किसी भी वज़ा से अगर वैंडिंग इसका वीक होता है कॉंप्रेसर में कुछ अबनॉर्मल होता है इंटर्नल तो वो कंप्रेसर को यह कंटुनिटी नहीं देगा M2 M1 इसका यह काम है सेम सम में जो गया है कुछ भी इस तरह से कुछ भी प्रॉब्लम ऐसा होता है तो यह कंटुनिटी नहीं देगा तो इसका जो यह वैर देख रहे हैं वान अटू टीवन इसको 220 वोल्टेज चाहिए यहां पर किलेली मेंशन किया हुआ है सप्लाई 115 से लेके 230 तक ही चलेगा लेकिन जो इसको वोल्टेज इसमे 230 आता है जामिल का यह यूनिट में और यह जो वैर नंबर 1 और 2 जामिल का जितने भी एसी में 1 और 2 220 वोल्टेज है यह याद रखने है तो 220 वोल्टेज कहां पर चाहिए SSPS को जो टेर्मिनल है ठोटल छे टेर्मिनल है T2, T1, S2, S1, M2, M1 तो T में नीट्रल का लाइन जाएगा T1 में फेस जाएगा 220 वोल्टेज है सिंगल फेस वाला और बाद में M2 और M1 यह स्रीज में है यह PCV में जाएगा तो जब यह नॉर्मल रहेगा कोई प्राब्लम नहीं रहेगा ओके रहेगा तो इसमें continuity बताएगा अब यह पावर आफिस continuity नहीं बता रहा तो कुछ प्राब्लम है या वो SSPS डामेज है तो दो में से कुछ एक काम होगा तो M2 और M1 में नॉर्मली continuity बताना चाहिए अगर नहीं बता रहा है तो प्राब्लम है बाद में बच्चा S1, S2, S2 ही सिगनल देगा जब वेंडिंग में कोई भी ऐसा प्राब्लम होगा तो S2 नॉर्मली वो कुलोस होता है जैसे वो open होगा तो वो क्या करेगा M2 और M1 को open कर देगा जब M1, M2 में continuity नहीं दिखाएगा तो PCB में direct signal चल जाएगा और वहां से वो lock out हो जाएगा ट्रीप कर जाएगा या निकी तो नॉर्मली मोटा मोटी बात यह है T1, T2 में 220 वोल्टेज चाहिए M2, M1 में continuity दिखाना चाहिए यही है M1, M2 में continuity दिखा रहा है तो वो okay है और नहीं दिखा रहा तो SSPS का जो वायर है, SSPS का जो वायर है, जो M1, M2 में लगा हुआ है 24D और 25D यह दोनों वायर कहीं भी लग सकता है, उपर नीचे कर सकते है M2 में, M1 में कहीं भी लगा क्योंकि series में है, लेकि इसमें कोई मसला नहीं है, जो भी series में लेन है, LP, HP, Overload, SSPS, NTI, जितने भी सब switches है, सब को series में कोई भी अगर चेंज हो जाएगा तो कोई problem की बात नहीं है, तो यह SSPS है, इसमें जामिल का, स्क्रॉल कंपेसर में जामिल यह यूज़ करता है, तो वह सब मैं नहीं करता टाल लेगा, फिर नेबल लेट, यह 70 टन का यूनिट है, चार कंप्रेसर है, इसमें, टोटल 4 कंप्रेसर है,